किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों, आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं। आप जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो। परम पिता परमेश्वर से हमारी यही कामना है। किसान साथियों, हमने हाल ही में आज से बात करें दो दिन पहले एक चूने के घोल के ऊपर हमने एक वीडियो बनाया था और उसमें हमारे से एक भूल हो गई और वो भूल ये हो गई कि हमें पशुओं के बारे में चूने का घोल का उपयोग हम कैसे करें, उस विषय पर हमें बातचीत करनी थी, लेकिन किसी कारणवश वो चीज़ दिमाग से चूक गई और हम उसके बारे में चर्चा नहीं कर पाए। तो वो चर्चा आज मैं अपनी संपूर्ण करने जा रहा हूँ कि पशुओं के ऊपर चूने के घोल का आप उपयोग करेंगे तो आपको क्या बेनिफिट मिलेंगे, क्या फ़ायदे आपको होंगे, इस विषय पर हम विस्तार से किसान साथियों बात करेंगे। और मैं दोबारा से आपसे ये फिर निवेदन करना चाहता हूं कि जो भी वीडियो मेरे द्वारा या माननीय चंद्रा जी के द्वारा या अन्य हमारे किसी भी किसान साथी के द्वारा बनाए जाते हैं, उन वीडियो को किसान साथियों पूरा देखने का आप कष्ट करें, क्योंकि अगर पूरा वीडियो आप देखेंगे तो आपको ना तो किसी के पास मैसेज करने की आवश्यकता होगी, ना किसी के पास फ़ोन कॉल करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि जहां तक होता है हम संपूर्ण जानकारी देने का किसान साथियों काम करते हैं वीडियो के माध्यम से। फिर भी हमारे से कोई बात अगर चूक जाती है, रह जाती है, तो आप व्हाट्सएप मैसेज के माध्यम से या या जो वीडियो हम बनाते हैं उसके कमेंट बॉक्स में जाके मैसेज करके भी आप पता कर सकते हैं। और दूसरा, जिन किसान साथियों ने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है वो किसान साथी प्लीज़ मैं आपसे हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं कि उस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें इस चैनल को, क्योंकि जो भी नए वीडियो अगर आएंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो आज हम बात करते हैं कि कैल्शियम की का जो घोल हम बनाते हैं, चूने का घोल जो हम बनाते हैं, वो केवल टू केवल हमारी फसलों के लिए ही उपयोगी नहीं है, क्योंकि जो बुझे हुए चूने का उपयोग हम करते हैं, जो मकानों के रंग रोगन में काम आता है जो चूना, उसका उपयोग जो हम करते हैं वो एक नेचुरल कैल्शियम है। किसान साथियों, हमारे बीच में ऐसे किसान साथी भी होंगे जो डेयरी करते हैं, काफ़ी मात्रा में, यानी पशु रखते हैं, बहुत अधिक तादाद मात्रा में पशु पालने का काम करते हैं, दूध बेचने का काम करते हैं या घी बेचने का काम करते हैं, तो उनके पास काफ़ी मात्रा में पशु होते हैं। और आपने देखा होगा कि मुख्य रूप से अगर हम बात करें गायों की, तो गायों के अंदर कैल्शियम की डेफिशिएंसी सबसे ज़्यादा आती है। और हम बाजार से जो कैल्शियम का जो पाँच पाँच लीटर का या दस दस लीटर का जो कैन लेके आते हैं, उनकी कीमत अगर आपको भी पता है छः सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये तक हम दे के आते हैं। और यहाँ पर वो कैल्शियम मात्र दस रुपये में आप प्राप्त कर सकते हैं। किसान साथियों, जो घोल आप सौ लीटर पानी में दस किलो चूना या दो सौ लीटर पानी में दस किलो चूना डाल के आप जो रखते हैं, उसमें से एक लीटर निकाल के, उसमें से एक लीटर निकाल के पशु जो पानी पशु को जो पानी आप पिलाते हैं, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल पशु दस लीटर पानी पीता है, तो दस लीटर पानी में उस चूने का एक लीटर घोल आप डाल दीजिए और वो कंटिन्यू आप जब जब पानी पशु को पिलाते हैं उसमें डालने का काम करें। और मान लीजिए कि पशु पानी के माध्यम से उस घोल को नहीं पीता है या वो घोल डालने के बाद पानी नहीं पीता है, तो उसका जो फीड है, जो आप उसको फीड डालते हैं, जैसे अनाज का है, खल डालते हैं, बिंदोले डालते हैं, जो भी डालते हैं उसमें मिला के आप किसान साथियों देने का काम करें। इससे बेनिफिट आपको क्या होगा, अकेला कैल्शियम की डेफिशिएंसी पूरी नहीं होगी। जो काफ़ी बार आपने देखा होगा कि काफ़ी जो हमारी गाय माता होती हैं वो उनको जैसे कमज़ोर हो जाती हैं, बिल्कुल उनकी हड्डियां दिखाई देनी स्टार्ट हो जाती हैं। वो सबसे बड़ा रीज़न जो होता है वो कैल्शियम की डेफिशिएंसी होता है। और वो नेचुरल कैल्शियम जो चूने के घोल का जो नेचुरल कैल्शियम हम बनाते हैं, अगर उन गायों को अगर हम देने का काम करें तो किसान साथियों बिलीव नहीं करेंगे, उस पशु का जो शरीर है वो मात्र डेढ़ महीने में वो एक तो अच्छा चारा खाएगी और उसके साथ साथ उसकी कैल्शियम की डेफिशिएंसी पूरी होगी और उसके साथ साथ उसके दूध में जो है वो मात्रा बढ़ेगी। आप जिस दिन चूने का घोल पिलाना स्टार्ट करें उस दिन से डेट आप नोट कर लें, उस डेट तक क्या दूध आपको वो देती थी। और कैल्शियम का घोल पिलाते हुए, चूने का घोल अगर आपको पिलाते हुए 15 से 20 दिन का समय हो जाता है तो उस दूध को दोबारा नापने का आप काम करें, आपको बिल्कुल फ़र्क नज़र आएगा। तो ये चीज़ हमारे से बीच में चूक गई थी। तो मैं किसान साथियों से निवेदन करूंगा कि चूने का घोल जो है वो केवल हमारी कृषि के लिए ही नहीं है, केवल वायरस को कंट्रोल करने के लिए नहीं है, केवल हमारी फसलों में कैल्शियम की डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए ही नहीं है। वो हमारे जो पशुपालक हैं, सत्तर परसेंट किसान ऐसे हैं जो पशु पालते हैं, तो वो पशुओं को पिलाने का किसान साथियों काम करें। और मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर आपने दो सौ लीटर में नहीं बनाया या सौ लीटर में आपने नहीं बनाया, तो पशु जहाँ पर पानी पीते हैं वहाँ पर मुख्य रूप से स्टोरेज की अगर हम बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा 200 लीटर 300 लीटर पानी होगा। उसमें आप ओनली टू ओनली जो पशुओं को पिलाते हैं उसकी मैं बात कर रहा हूँ, ओनली टू ओनली 200 ग्राम चूना हर 15 दिन के अंतराल से डाल दीजिए। आपको अलग से पिलाने की भी कोई आवश्यकता नहीं है। उससे फ़ायदा आपको क्या होगा, एक तो पानी के अंदर जो कीड़े पड़ते हैं, जो काफ़ी बार आप हमने देखा भी है, पानी के अंदर जो कीड़े पड़ते हैं वो कीड़े ज़िंदगी में नहीं पड़ेंगे, पानी साफ रहेगा, पानी जैसे धुंधलापन पानी में आ जाता है वो नहीं आएगा। और वो उसमें जो भी किसी भी तरह के जो हमारे न चाहने वाले बैक्टीरिया उस पानी में हैं तो वो भी ख़त्म करने का किसान साथियों चूने का घोल काम करेगा। तो इसका आप उपयोग करें। वेस्ट डिकम्पोजर तो वैसे काफ़ी किसान साथी पिला ही रही हैं, उनको पशुओं को पिलाने का काम भी कर रहे हैं। और मैं उन किसान साथियों से भी निवेदन करूंगा जो किसान साथी वेस्ट डीकम्पोजर का लगातार कंटिन्यू अपने पशुओं में उपयोग कर रहे हैं, वो अपने किसी ना किसी वीडियो के माध्यम से मेरे व्हाट्सएप पर वीडियो भेजने का कष्ट करें, ताकि आपके वीडियो को देख के अन्य किसान साथी भी उसका किसान साथियों लाभ उठा पाएँ। आपको वेस्ट डिकम्पोजर पिलाने से क्या-क्या बेनिफिट पशुओं में नजर आए, उन सारी विषय के विषय में आप वीडियो में बताने का काम करें और आप अपना नाम और अपने गाँव का एड्रेस भी बताएं ताकि अन्य किसान साथी इसका बेनिफिट उठा पाएँ। किसान साथियों, मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा और अगला जो हमारा भाग होगा वो मैंने कल भी आपको बताया, मैं फिर आपको बता देता हूं, जो कनेर के पत्तों का कीटनाशक है वो हम किस तरह से बनाएं उस विषय पर हम किसान साथियों विस्तार से बात करेंगे, किस किस में वो बेनिफिट देगा उस विषय पर हम किसान साथियों बात करेंगे। इसी के साथ मैं वीडियो को विराम देता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, राम राम, जय।